Hey guys, very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, यहाँ पर सुबह सुबह breakfast बन रहा था और आज breakfast में बन रहा था पास्ता। एक्चुअली ये कभी नहीं बोलते हैं ऐसी चीज़ें बनाने के लिए, क्योंकि इनको breakfast में सिर्फ आप लोगों को पता है पोहा ही पसंद है। तो ये कभी वैसे अलग चीज़ बनाने के लिए नहीं बोलते हैं breakfast में। उपमा भी बहुत मुश्किल से खाते थे। तो आज उन्होंने खुद बोला कि पास्ता बनाओ, तो मुझे भी अच्छा लग रहा था कि चलो यार बच्चों के लिए भी हो जाएगा और इनके लिए भी, और थोड़ा सा मैंने अपने लिए भी बना लिया था। तो ऐसे करके आज breakfast में पास्ता बना रही हूँ और उसी के लिए मैंने पानी चढ़ा दिया है, उसमें तेल डाल दिया है गर्म होने के बाद, और उसमें डाल दिया है मैंने पास्ता। और बहुत सिंपल सी पास्ता की रेसिपी है जो मैं आपके साथ अभी आगे शेयर करने वाली हूँ। और मैं जैसे बनाती हूँ वैसे मैं ना एकदम से सिंपल से तरीके से पास्ता बनाती हूँ, मतलब एकदम देसी स्टाइल से। तो मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ कढ़ाई में। कढ़ाई गर्म होने के बाद, और उसके बाद ऑयल गर्म होने के बाद मैं थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देती हूँ। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट जब हो जाए, मतलब थोड़ा सा उसकी कच्ची स्मेल चली जाए, कच्चापन चला जाए उसका, उसके बाद मैं डाल देती हूँ सॉस। तो जो अपना टोमेटो सॉस है वो डाल देती हूँ, थोड़ा सा चिली पाउडर डाल देती हूँ। अगर आपके पास चिली सॉस है तो चिली सॉस डाल दीजिए, चिली पाउडर है तो चिली पाउडर डाल दीजिए। आज चिली सॉस नहीं था, इसी वजह से मैंने टोमेटो सॉस डाल दिया और उसके बाद चिली पाउडर डाल दिया और बस इसको मैंने मिक्स कर लिया। उसके बाद मैं पास्ता, जो पास्ता सॉस बोल रही थी, पास्ता मसाला डाल दूँगी और रेडी है हमारा सॉस। और उसके बाद जो पास्ता है जो हमने बॉईल करके रखा है उधर, वो स्ट्रेनर में स्टेन कर लूँगी। और उसके बाद स्ट्रेनर में स्टेन करने के बाद जो हमारा ड्राई पास्ता है वो उसमें सॉस में ऐड कर दूँगी। बस हमारा पास्ता रेडी हो जाएगा। और उसके बाद उसमें मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर दूँगी, मतलब गार्निशिंग के लिए। दिखने में भी बहुत अच्छा दिखता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है। तो बस इस तरह से मैं पास्ता बनाती हूँ। आप लोग कैसे बनाते हो ज़रूर बताना मुझे कमेंट करके। और ये मेरा देसी स्टाइल पास्ता है, बिल्कुल एकदम देसी स्टाइल वाला पास्ता, एकदम तामझाम नहीं करती हूँ जब भी ऐसे बनाना हो, और टेस्टी बहुत लगता है। आप देख लेना, थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए उसमें, और पास्ता मसाले में भी नमक रहता है तो इसी वजह से आपको थोड़ा सा ध्यान से नमक ऐड करना पड़ेगा। तो ये मैं आ, शायद मेरा जो पास्ता मसाला है वो पता नहीं अभी कौन सी कंपनी का है, इतना याद नहीं है। जो भी आप पास्ता मसाला यूज़ करते हो वो डाल दीजिए, बस थोड़ा सा नमक का ध्यान रखना। और ये जो पास्ता है हमारा रेडी है। इससे ये तो कुक हुआ ही होता है, तो इसी वजह से इसको स्टीम वगैरह आने नहीं देना पड़ता है। तो ऐसे ही पास्ता बन जाता है। और इस पर धनिया पत्ता डाल दीजिए गार्निशिंग के लिए, बस हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा पास्ता रेडी। तो अभी मैं प्लेट्स निकालूंगी और हम लोग breakfast कर लेंगे, उसके बाद चाय रखूंगी, चाय पी लेंगे और ये चले जाएंगे ड्यूटी। तो यही सुबह का काम होता है। उसके बाद मैं खाना बनाने के लिए लग जाती हूँ। तो यहाँ पर चल रहा था बेडरूम का टेक्सचर, तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो आपको भी दिखा देती हूँ। यहाँ पर जो भैया है जो टेक्सचर बनाते हैं वो भैया यहाँ पर मतलब पहले आईब्रो टिप लगाना पड़ता है वो टेक्सचर के लिए। तो ये जो टेक्सचर है वो उसका है पुट्टी वाला टेक्सचर है, तो इसीलिए ये आईब्रो टिप लगाना पड़ता है। उसके बाद वो पुट्टी उस पर लगानी पड़ती है और वो आईब्रो टिप निकालना पड़ता है उसके बाद। तो आपको बाद का लुक जो है वो दिखा दूँगी मैं, बस आप ये देख लीजिए कि किस तरह से उन्होंने आईब्रो टिप लगाया हुआ है। और यहाँ पर सारे इलेक्ट्रिक के पॉइंट्स निकाल के रखे हैं उन्होंने, क्योंकि ये साथ में ही सारा काम चल रहा है ना, तो इसी वजह से ये सारा बहुत ज़्यादा मेस दिख रहा होगा आपको यहाँ पे। बट ये फाइनल जब हो जाएगा ना तब आपको पता चलेगा कि ये कैसे दिखेगा। तो इस तरह से इन्होंने आईब्रो टिप लगा दिया है। तो इसका ना पूरा बनाते टाइम मैं शूट नहीं कर पाई, बस ये आपको दिखा दिया मैंने। और मैं आपको पूरा घर दिखाती हूँ अभी कि क्या क्या हुआ है। तो यहाँ पर ये T V unit I think आपने देख लिया है पिछले व्लॉग में। तो ये टीवी यूनिट कुछ इस तरह से बना है। और ये जो ऊपर का है ना, ये दो बॉक्स नहीं है, तो ये जो है ऊपर के तीन बॉक्स मतलब ड्रॉअर, तो वो बेडरूम के ड्रॉर्स हैं, वो भी अभी बन गए हैं, वो मैं बाद में आपको दिखा दूँगी। यहाँ पर ये पैनलिंग हो गई है और इस तरह से ये यहाँ पर जो है पिछले ब्लॉग में आपने ये सिंपल सा देखा है, तो ये इस तरह से इसका मायका लिया है, बहुत सुंदर लग रहा है बनने के बाद। अभी बन गया है तो मैं नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखा दूँगी। तो यहाँ पर इस तरह से इसका मायका लगा है, तो ये फाइनल लुक आप देख लीजिए इसका। तो इसे भी वो क्या बोलते हैं, हैंडल वगैरह लगाने बाकी है अभी भी, तो ये अभी लग गया है जब मैं एडिट कर रही हूँ, आपको बाद में दिखा दूँगी, नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखा दिखाई दूँगी मैं सारा कुछ। तो इस तरह से ये हो गया है, इस तरह से घसाई वगैरह हो गई है इसकी, मतलब ये वाले वॉल की। और उसके बाद आपको बेडरूम दिखा देती हूँ। तो बेडरूम का जो उन्होंने टेक्सचर बनाया था तो उस पर पुट्टी भी लगा दी है, इस तरह से ये दिखती है। और इसको थोड़ी सी घसाई होती है, उसके बाद इस पर पेंट चढ़ता है। तो वो फाइनल लुक तो आप बाद में देख ही लोगे, पता नहीं अभी नेक्स्ट ब्लॉग में आपको देखने के लिए मिलेगा या उसके नेक्स्ट ब्लॉग में आपको देखने के लिए मिलेगा, ये तो मुझे नहीं पता, बट जल्दी ही हो जाएगा। और इसके बाद ये घसाई हो चुकी है यहाँ की। उसके बाद ये जो बेसिन है यहाँ का नीचे का एरिया भी कंप्लीट हो चुका है, इसके ऊपर भी माइका वगैरह लगा दिया है उन्होंने इस तरह से, और ये हैंडल वगैरह भी लगा दिए हैं। तो इसके अंदर एक पार्टीशन करना है, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है ये वाला बेसिन। तो ये सारा क्लीन होगा बाद में, जब कलरिंग वगैरह पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ये सारा कुछ क्लीन होगा। यहाँ पर ये पैनलिंग जो है इस पर माइका लगाना बाकी है। और सबसे बढ़िया मुझे लगा तो ये मंदिर आप देख सकते हो, अभी ये इनकम्प्लीट है, मतलब इस पर ग्लास भी नहीं लगे हैं, फिर भी ये इतना सुंदर लग रहा है ना। आप सोचो जब कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद कितना सुंदर लगेगा। आप देख सकते हो ये इस तरह से ये चारकोल शीट लगाई है, बहुत सुंदर लग रही है। एक्चुअली इस पर जब लाइट गिरता है ना उसके बाद बहुत सुंदर लगती है। ये अभी तक इसका आधा भी काम नहीं हुआ है, फिर भी इतना अच्छा लग रहा है। तो पूरा काम हो जाने के बाद कितना सुंदर लगेगा। इस पर ग्लास लगाने बाकी है, इस पर लाइटिंग लगानी बाकी है, बहुत काम बाकी है अभी इसका। जो था अभी मैंने आपको दिखा दिया। अभी आ, इसको मैंने खोल के भी नहीं दिखाया है। एक्चुअली मैं सोच रही हूँ इसका फुल टूर दूँ, आप लोग बताइएगा मुझे कि फुल टूर आपको चाहिए या नहीं चाहिए। मतलब इसका फुल मंदिर का, जब मैं मंदिर डेकोरेट करूँगी सारा कुछ होगा तो आपको फुल टूर अगर देखना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपके साथ पक्का शेयर करूँगी, क्योंकि मुझे भी अच्छा लगेगा आपके साथ शेयर करना आ, मंदिर टूर। और हाँ, आपको जो खटखट के पीछे से आवाज़ आएगी ना, प्लीज़ उसे इग्नोर करना, क्योंकि दिन भर ये खटखट की आवाज़ चलती रहती है। मैं जब एडिट करती हूँ तभी भी ये खटखट की आवाज़ आती है, इसी वजह से मैं एडिट भी नहीं कर पा रही हूँ। तो इस तरह से ये आप देख सकते हो स्टोर रूम कुछ इस तरह से बनाया है। आपको पिछले ब्लॉग में मैंने थोड़ा सा ही दिखाया था, अभी आप पूरा देख लीजिए कि इस तरह से ये डोर डोर बने हैं यहाँ पे स्लाइडिंग वाले। और उसके बाद उन्होंने ना ये कलरिंग किया था, तो उसके बाद वो टेपिंग वगैरह की थी उसे, इसी वजह से। और यहाँ पर मैं पूरा क्लीन कर रही हूँ अंदर से, वो जो शेल्फ़ है वो पूरी क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि मुझे अभी इसमें पेपर लगाने हैं। उसके बाद मुझे उसमें जो डिब्बे वगैरह है वो पूरे सेट करने हैं। तो जो कंटेनर है मेरे स्टील के वो मुझे उसमें लगाने हैं और उसमें जो पूरा सामान है वो भर के रखना है। तो इसी वजह से मुझे ये क्लीन करना पड़ेगा सबसे पहले तो। बाकी का तो वो क्लीन करके देंगे, जैसे कि टाइल्स वगैरह है जो अंदर की जो पूरा स्टोर रूम है बाकी का वो क्लीन करके देंगे, बट वो शेल्फ वगैरह क्लीन करके नहीं दे रहे थे, मतलब आ, उनके पास बाकी का काम था इसी वजह से। तो मैंने सोचा खुद ही कर लेती हूँ मैं, क्योंकि इतनी सी शेल्फ क्लीन करनी है और बस उसमें पेपर जमाने हैं, उसके बाद उस पर डिब्बे लगाने हैं। और हाँ, जो डिब्बे क्लीन करने के लिए, जो बर्तन क्लीन करने के लिए जो लेडी आती है, तो उसे मैंने बोल दिया था कि आज से बर्तन क्लीन करके दो मुझे, तो इसी वजह से वो आ गई थी और वो बर्तन उधर क्लीन भी कर रही थी, जो जो मैंने डिब्बे इसमें से निकाल के उनको दे दिए थे, तो वो बर्तन क्लीन कर रही थी उधर। तो इसीलिए मैंने सोचा चलो तब तक मैं टाइम है तो ये लगा देती हूँ, उसके बाद वो बर्तन क्लीन करेगी तो मैं पूरा बर्तन भी बर्तन में जो कंटेनर है वो भी जमा दूँगी वहाँ पे। तो अच्छे से उसमें सामान लगाना है बर्तनों पे, मतलब कंटेनर पे उस पर नाम लिखना है जो जो उसमें मैं चीज़ें भरूँगी। तो मैं आपको स्टोर रूम का टूर, मंदिर का टूर, ये एक अलग अलग से टूर देती रहूँगी। जब जब ये कंप्लीट हो जाएगा तब तक मैं एक अलग से टूर देती रहूँगी। मतलब आप लोग अगर बोलोगे तो, आपको अगर इंटरेस्ट ही नहीं रहा देखने में तो मुझे मतलब टूर शेयर करने में फ़ायदा नहीं रहेगा। तो अगर आपको इंटरेस्ट हो देखने में कि यार मैंने कौन सी चीज़ कहाँ पे रखी है, क्योंकि बहुत दिनों से कमेंट आ रही थी कि आप अपना स्टोर रूम का टूर दो, क्योंकि कौन सी चीज़ किस में रखी है, क्या क्या है आपके स्टोर रूम में, तो ये सारी चीज़ें हमें दिखाओ। तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो एक अलग से स्टोर रूम का टूर देती हूँ। और मंदिर का टूर तो आएगा ही, मतलब मंदिर का टूर भी आप लोग बोलोगे तभी आएगा। और यहाँ पर वो गैस स्टोव रिपेयर करने के लिए आए थे, तो मैंने अपना गैस उनको दिखाया तो वो उसकी सर्विसिंग करके दे रहे हैं। तो आजकल ना वो लोग घूम रहे हैं गैस स्टोव रिपेयर करने वाले, क्योंकि अभी दिवाली का टाइम है तो सभी लोग रिपेयर करवा ही लेते हैं उनसे। तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो ये मेरे जो मेरा जो स्टोव है ये फोर बर्नर का है, आप लोगों को तो पता ही है। और उसमें जो आगे वाले जो बर्नर थे ना उस पर फ्लेम बहुत कम आ रही थी, इसीलिए मैंने इनको सर्विसिंग के लिए दे दिया ये। और अभी सर्विसिंग हो जाने के बाद ना सच में वो चारों भी जो बर्नर्स हैं मेरे इसके गैस के, वो बहुत अच्छे से फ्लेम दे रहे हैं। तो इसी वजह से अभी मेरे जो खाना है बहुत जल्दी बन जाएगा, मतलब चारों गैस मतलब चारों जो बर्नर्स है वो यूज़ हो जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो बर्तन क्लीन करने वाली दीदी आ गई थी, तो उनको मैंने कंटेनर्स निकाल के दे दिए थे। अभी वो क्लीन करेगी, उसके बाद मैं वो सेट करूँगी वो स्टोर रूम में, और अच्छे से जब सेट हो जाएगा। अभी मेरी दिवाली की shopping भी बाकी है, मतलब ग्रॉसरी shopping. तो अभी जब वो अच्छे से ग्रॉसरी shopping होगी, अच्छे से मैं लगा दूँगी सारी चीज़ें, तब मैं आपके साथ एक स्टोर रूम जो टूर है वो शेयर करूँगी। तो चलिए फिर इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ और मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। और हाँ, चैनल को आपने सब्सक्राइब किया कि नहीं? अगर नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी कर देना, और इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टा पे भी फॉलो कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको ज़्यादा ही अच्छा लगा हो व्लॉग तो प्लीज़ शेयर भी कर देना। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में आपसे। Till then bye bye, take care and love you all.